नमशकार आप Life Cities देख रहे हैं अगर आपसे कोई कहे कि बिहार में एक ऐसी मशीन बनी है जिसमें इधर से प्लास्टिक डालने पर उधर से पेट्रोल निकलता है तो आप शायद ही यकीन करेंगे लेकिन यकीन कीजिए ये जितनी सही ख़बर है उतनी ही असली वह मशीन भी है सबसे बड़ी बात ये है कि इस मशीन की मदद से सिर्फ 6 रुपे के प्लास्टिक कचरे से 70 रुपे का पेट्रोल बन जाता है बीते दिनों जब इस प्लांट का उधगाटन किया गया तो इसे देखने के लिए सेकडों लोगों की भीड़ उमर पड़ी लोगों में इस मशीन की प्रती विश्वास बढ़े इसके लिए मंत्री जी ने लगे हाथ 10 लीटर डीजल भी खरीद लिया उधगाटन के दिन इस मशीन द्वारा 40 किलो प्लास्टिक कच्रे से 37 लीटर डीजल तयार कर लिया गया जानकारी के मताबिक इस फैक्टरी में प्रते दिन 200 किलो प्लास्टिक कच्रे से या तो 150 लीटर डीजल या फिर 130 लीटर पेट्रोल तयार होता है सबसे पहले कच्रे को ब्यूटेन में बदला जाएगा इस प्रक्रिया के बाद ब्यूटेन को आइसो आक्टेन में बदला जाएगा फिर मश्रीन में ही अलग-अलग दबाओ और तापमान से आइसो आक्टेन को डीजल या पेट्रोल में बदल दिया जाएगा ऐसे समझे कि 400 दिग्री सल्सियस तापमान पर डीजल और 800 दिग्री सल्सियस तापमान पर पेट्रोल बन सकेगा इस पूरी प्रक्रिया में करीब 8 घंटे तक का वक्त लगता है जहां तक raw material की बात है तो इसके लिए नगर निगम से 6 रुपए प्रती किलो की दर से प्लास्टिक कच्रा खरीदा जाएगा इस युनिट में तयार डीजल पेट्रोल की सप्लाई किसानों के अलावे नगर निगम को भी होगी ये युनिट 70 रुपए प्रती लीटर की दर से पेट्रोल और डीजल बेचेगा आपको बता दे कि केंदर सरकार की PMEGP योजना के अंतरगत 25 लाख रुपए लोन लेकर इस युनिट को खोला गया है ये देश ही नहीं बलकि विश्व का एक मात्र ऐसा प्लांट बन गया है जहां प्लास्टिक से डीजल पेट्रोल बनाया जाता है इसका पेटिंट मुजफरपुर की ही संस्था ग्राविटी एग्रो एंड एनरजी को मिला है कम से कम इस बड़ती महघाई के दोर में अब किसानों को सस्थे में पेट्रोल और डीजल मिल पाएगा हलाकि केंद्र सरकार और राज्ज्र सरकार की तरफ थोड़ी राहत दे दी गई है लेकिन 70 रुपय प्रति लीटर के हसाब से अगर पेट्रोल और डीजल मिलेगा अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले विडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें साथी साथ हमें ट्विट अपर जरूर फॉलो करें धन्यवाद